और एक्टिस वराभासकर के फिल्म मिसिस फलानी का मुहुर्त राइपुर के काठा डी में किया क्या यहां फिल्म के दर्देशक मदीश किशोर के अलावा शेहर की कईज जानिवानी हस्तिया मौचूद रही और आप भी गई हैं और फिल्म सुटिंग भी हो रहा है एक साथ नौनो फिरदार कैसे करेंगे बस यही डर है मुझे और यही सबसे बड़ा चैलेंज है और यही सबसे बड़ा ओनर भी है मेरे लिए इसके लिए सबसे खास वो रोल होते हैं जो मुश्किल हो जिने पढ़के क्या मैं यही कर पाऊंगी तो मैं बहुत अपने आपको खुश नसीब समझती हूं कि मेरे करियर में मुझे ऐसा मुझे ऐसा मुझा तुरी इंबार में लाए जहां मुझे डर लगाओ स्क्रिप पढ़के यह मुझे मुझे सालों बाद आया है और वो भी एक नौ रोल है त क्या में मुझे मुझे डरी हूट तो बिल्कुल आपको बात करने की बात ते वापस कृप्ड पे जा रही हूं है और अपने एक चर्री इड़्यों करते हैं झाल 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 डिरेक्टर्स खड़ें आपर मनीश किशोर जी और मधुकर जी तो मुझे लगता है बेस्ट यह बताएंगे कि मिस्स फलानी क्यों खास है? पर मिस्स फलानी बसिकली उन और तो की कहानी है उन और तो की कहानी है जिनके सपने कहीं न कहीं अधूरे रहे घेंगें हर इंसान के ख्वाहिश होती है, एक सपना होता है और वो कहीं न कहीं किसी रीजन से वो पीछे छूट जाते है तो ये नौ ऐसी ओरतों की कहानी है जिनके सपना की सपना होता है किसी ओरतों की सपना होता है झाल झाल